दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं trident के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 34.45 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में लगभग स्टॉक में जो है 8% से भी ज़्यादा हमें तेज़ी देखने को मिल चुकी है। सबसे पहले हम इसका स्कोर कार्ड डिस्कस करेंगे, फाइनेंशियल ट्रेंड देखेंगे, फिर एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की, और उसके बाद जो है हम इसका टेक्निकल एनालिसिस भी करने वाले हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो एवरेज बता रहा है, वैल्यूएशन इसका हाई है, ग्रोथ जो है एवरेज देखने को मिल रही है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म, शॉर्ट टर्म या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री का प्लान बनाते हैं तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है इसमें एंट्री का प्लान बनाना है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए स्टॉक जो है ओवरबॉट जोन में नहीं है, तो आप यहाँ से फ्रेश एंट्री का प्लान कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड। 2019 से 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी ग्रोथ की बात करेंगे प्रीवियस थ्री ईयर के हिसाब से तो 2022 में हमें रेवेन्यू और प्रॉफिट में काफ़ी अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। दोस्तों, अभी तक आपने एंजल वन में डीमेट अकाउंट ओपन नहीं किया है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमेट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। टू एनालिस्ट जो है हमें यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं एंजल वन टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पे आके मल्टीपल टाइम हमें यहीं से ऊपर की ओर बाउंस होता हुआ दिखाई दे चुका है। अगर हम देखेंगे नवंबर 2022 में बाउंस देखने को मिला, फिर उसके बाद यहाँ पे दिसंबर में अगेन बाउंस देखने को मिला। अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो जनवरी मंथ में भी एग्जैक्टली इसी लेवल पे आने के बाद यहीं से हमें ऊपर की ओर बाउंस होता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके चलते फर्दर और भी तेजी हमें ऊपर की ओर कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के लिए भी, तो आप यहां से प्लान कर सकते हैं इसके नीचे का छोटा सा ये सेल रखकर। अगर से ये सपोर्ट तोड़ के नीचे आ जाता है तो हमें जो इसमें फर्दर गिरावट देखने को मिल सकती है। अभी के लिए तो यहाँ पे बुलिश पैटर्न बन चुका है। एमएससीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो यहाँ पे एक बुलिश क्रॉसओवर देखने को मिला है और जीरो लाइन के ऊपर भी ग्रीन बार जो है बनते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो कि मजबूती का सिग्नल देता हुआ दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं एंजल वन ऐप में।
दोस्तों हम आ चुके हैं एंजल वन ऐप में। सिंपली यहाँ से वॉच लिस्ट में आना है। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में स्टॉक का नाम सर्च करना है। जैसे हमें trident का चाहिए तो हम यहाँ पे trident टाइप कर लेंगे। trident टाइप करने के बाद में यहाँ पे देखिए स्टॉक का नाम दिखाई देगा, उस पर हमें टैप करना है। टैप करने के बाद ये हमारे वॉच लिस्ट में सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। यहाँ पे हमने पहले से इसको ऐड करके रखा है। अगेन इस पर हम टैप करेंगे, देखिए यहाँ पे इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, चार्ट्स देख सकते हो, स्टॉक की डिटेल्स भी आप यहीं से देख सकते हो। हमने जस्ट ही चार्ट पे एनालिसिस किया है तो यहाँ पे हम सिंपली बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से इंटरफेस ओपन हो जाएगा।
यहाँ पे आप इंट्राडे का देख सकते हो और यहाँ पे डिलीवरी का। अगर आप स्टॉक को बाय करके होल्ड करना चाहते हैं तो आप डिलीवरी में करेंगे। अगर आप स्टॉक को same day by same day sell करना है तो इंट्राडे ही सिलेक्ट रहने देंगे। यहाँ पे हमें क्वांटिटी एंटर करना है। मान लीजिए हमें यहाँ पे वन थाउजेंड क्वान्टिटी बाय करना है तो हम यहाँ पे वन थाउजेंड एंटर करेंगे। क्योंकि स्टॉक की प्राइस कम चल रही है तो मैं एग्जाम्पल के लिए आपको वन थाउजेंड बता रहा हूँ, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे क्वान्टिटी एंटर कर सकते हैं। अभी इसकी प्राइस चल रही है thirty four point forty five. अगर आपको उसको बाय करना चाहते हैं थर्टी टू पे तो यहाँ पे जो है लिमिट में इसको आप बाय कर सकते हो और जब भी स्टॉक की प्राइस वहाँ पे जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब ये देखिए यहाँ पे एक मार्केट का ऑप्शन दिया है, मार्केट रेट यानी कि जो भी स्टॉक की प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर तभी का तभी एग्जीक्यूट हो जाता है। नीचे की साइड में बाय का ऑप्शन दिया है, बाय पे हम टच करेंगे, कंफर्म पूछेगा, कंफर्म पे हम टच करेंगे। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाता है। सेम रिपीट प्रोसेस जो रहेगी डिलीवरी में रहेगी, उसमें और उसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं है। सिर्फ अगर आपको होल्ड करना रहेगा तो आप डिलीवरी में बाय करेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई गई सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाई। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।